राधे राधे मित्रों, भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की जो एकादशी होती है उसे कहा जाता है अजा एकादशी। और इस साल यानी कि साल 2020 में अजा एकादशी पड़ रही है 15 अगस्त यानी शनिवार को। अजा एकादशी के दिन श्रीहरि का विधि विधान के साथ पूजन किया जाता है और उनकी कृपा से व्यक्ति को इस जन्म और पूर्व जन्म के सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है। मित्रों, इसकी पौराणिक कथा राजा हरिश्चंद्र की कथा है, जिसमें राजा हरिश्चंद्र के जीवन का और इस एकादशी के व्रत के महात्म्य का वर्णन है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अजा एकादशी की कथा सुनने मात्र से अश्वमेध यज्ञ के बराबर पुण्य फल प्राप्त होता है। आज हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं जानकारी अजा एकादशी से जुड़े हुए शुभ मुहूर्त की। तो चलिए शुरू करते हैं। मित्रों, अजा एकादशी एकादशी तिथि शुरू हो रही है 14 अगस्त को दोपहर के दो बजकर के एक मिनट से और एकादशी तिथि समाप्त होगी 15 अगस्त 2020 को दोपहर के दो बजकर के बीस मिनट पर। व्रत में सूर्योदय व्यापिनी तिथि मान्य होती है, इसीलिए 15 अगस्त को ही अजा एकादशी का व्रत किया जाएगा। एकादशी के पारण का जो समय है 16 अगस्त रविवार को सुबह के पांच बजकर के इक्यावन मिनट से आठ बजकर के उनतीस मिनट तक का रहेगा। मित्रों, एकादशी का पारण अगले दिन सूर्योदय के बाद ही किया जाता है और इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि पारण द्वादशी तिथि के समापन से पहले ही हो जाए। पारण वाले दिन द्वादशी तिथि समाप्त होगी दोपहर के एक बजकर के पचास मिनट पर। तो मित्रों, पारण के समय का आप जरूर ध्यान रखिए और इसके साथ ही कुछ चीजें ऐसी हैं जो अगर आप व्रत नहीं भी रख रहे हैं तो भी आपको एकादशी तिथि को नहीं खानी चाहिए। क्या है वो चीजें, इसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा करके देख सकते हैं, लिंक दिया हुआ है वहां पर। यहाँ पर आपको अजा एकादशी के विषय में हम विशेष तौर पर बता दें कि अजा एकादशी के व्रत में चने का सेवन निषेध माना जाता है, करोद का भोजन नहीं लेना चाहिए, शाक नहीं लेना चाहिए और खास तौर पर शहद का सेवन तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो इस एकादशी में आप इस बात का ध्यान रखिए और दशमी तिथि को रात में गलती से भी मसूर के दाल का सेवन मत कीजिए। तो मित्रों, इन चीजों का आप जरूर ध्यान रखिए। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।